Hello everyone, your welcome to our YouTube channel Gopal Sharma show. इस video mein doston हम बात करने वाले हैं SOL fresh admission 2024 के बारे में, जिसमें दोस्तों इस video में बताया जाएगा कि जो इसके फॉर्म है SOL के यूजी कोर्स के कब रिलीज़ किए जाते हैं, डॉक्यूमेंट्स कौन-कौन से चाहिए अपने एडमिशन के टाइम पे, एडमिशन फ़ीस कितनी लगेगी, कौन-कौन से कोर्स ऑफर किए जाते हैं। कहीं ना कहीं आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो के थ्रू मिलने वाली है। अगर आप SOL में एडमिशन लेना चाहते हैं तो एडमिशन लेने से पहले ये वीडियो को ज़रूर देखें। ऐसे कौन-कौन से कोर्सेज़ कराए जाते हैं या ऐसे कौन-कौन सी चीज़ें हैं जो आपको SOL के बारे में पता होनी चाहिए। अगर आप अभी एडमिशन ले लेते हैं या मीन्स जब भी फॉर्म निकलेंगे तब आप एडमिशन ले लेते हैं, उसके बाद अगर आप सोचते हैं कि आपने बिना किसी वजह से SOL में एडमिशन ले लिया, आपके कहीं ना कहीं फिर पूरे तीन साल जो है बर्बाद हो जाएंगे। तो ऐसे जितने भी स्टूडेंट हैं दोस्तों जो अभी बारहवीं में हैं या बारहवीं का एग्ज़ाम दे दिए हैं और वो SOL से अपनी ग्रेजुएशन जो है कंप्लीट करना चाहते हैं, यूजी कोर्स में एडमिशन लेना चाहते हैं, चाहे वो बीए हो, बीकॉम हो या फिर बीए इकोनॉमिक्स हो, जिस किसी भी कोर्स में अगर आप एडमिशन लेना चाहते हैं तो उसके बारे में आपको इन्फॉर्मेशन दी जाएगी। तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं लास्ट ईयर क्या हुआ था कि आप सभी के जो एप्लीकेशन फॉर्म है चौदह जून से स्टार्ट हुए थे। अब इस साल भी दोस्तों आप सभी के जो फॉर्म हैं ये जून में ही रिलीज़ किए जाएंगे और इसके जो फॉर्म रहते हैं दोस्तों ये एक महीना तो कम से कम चलते ही हैं और बाद में इसकी जो लास्ट डेट रहती है इसको भी आगे एक्सटेंड कर दिया जाता है एडमिशन के लिए। अब यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं इसमें आपको प्रोस्पेक्टस देखने को मिलेगा यूजी कोर्स का, जिसमें दोस्तों अब अगर आप अभी इसे ओपन करेंगे तो अभी इनकी जो साइट है सही ढंग से वर्क नहीं कर रही है, लेकिन बिना इसके भी आपको जो है इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी कि कौन-कौन से कोर्स हैं जो SOL में ऑफ़र किए जाते हैं या किसी कोर्स में एडमिशन लेने के लिए कितनी परसेंटेज की रिक्वायरमेंट रहती है। तो अभी यहाँ पे दोस्तों अगर आप न्यू व्यूअर हैं या अगर अभी आपने ट्वेल्थ क्लास पास किया है, एग्जामिनेशन दिया, ट्वेल्थ में गए हैं, तो इस चैनल को दोस्तों ज़रूर सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि आपके हर एक यूनिवर्सिटीज़ के रिगार्डिंग, एग्जामिनेशन के रिगार्डिंग जो है आपको इसी चैनल पे जो इन्फॉर्मेशन दी जाती है। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि आपको वीडियो के जो अपडेट है वो मिलता रहे। तो यहाँ पे दोस्तों जैसा कि अभी आपको फॉर्म के बारे में बता दिया गया कि जो इसके फॉर्म हैं ये जून में रिलीज़ किए जाएंगे और अप्रोक्स जो है वन मंथ से ज़्यादा तो है इसके फॉर्म चलते ही हैं, तो आप कभी भी जो है फॉर्म फिल कर सकते हैं। अब यहाँ पे दोस्तों आपको जो है पूरे कौन-कौन से कोर्स ऑफर किए जाते हैं इसके बारे में यहाँ पे आपको बता देता हूँ कि अगर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया हो गया यहाँ पे, अभी यहाँ पे आप देखेंगे तो इसमें तीन न्यू कोर्सेज जो हैं लॉन्च किए गए थे लास्ट ईयर, जिसमें यहाँ पे आपका बीए प्रोग्राम साइकोलॉजी है, बीए प्रोग्राम कंप्यूटर एप्लीकेशन है, तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कौन-कौन से ऐसे कोर्स हैं जो SOL में ऑफर किए जाते हैं यूजी लेवल पे। जो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं बीबीए है, बीएमएस है, बीए ऑनर्स पोल साइंस है, बीए ऑनर्स इकोनॉमिक्स है, इसके अलावा दोस्तों बीकॉम ऑनर्स है, बीकॉम प्रोग्राम है, बीए प्रोग्राम है, BA BA programme BA programme यहाँ पे आपका कंप्यूटर एप्लीकेशन है। तो कहीं ना कहीं आपके सारे के सारे ऐसे टोटल टेन कोर्सेस हैं जो यहाँ पे आप किसी भी कोर्स में एडमिशन ले सकते हैं। अब दोस्तों आप सभी के मन में डाउट आएगा कि इस कोर्स में किसी भी कोर्स में एडमिशन लेने के लिए इनकी जो सीट्स रहती हैं वो क्या लिमिटेड होती हैं, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं दोस्तों, अनलिमिटेड जो है यूजी लेवल पे सीट्स रहती हैं, आप किसी भी कोर्स में एडमिशन ले सकते हैं। यहाँ पे तक कि आपको शायद सुनकर सरप्राइज़ होगा दोस्तों कि इसमें जो फेमस कोर्स है, जो पॉपुलर कोर्स है, वो बीए प्रोग्राम है, जिसमें हर साल दोस्तों लाखों स्टूडेंट जो है एडमिशन लेते हैं और अपनी जो ग्रेजुएशन है एस ओ एल से कंप्लीट करते हैं। अब यहाँ पे कोर्स के बारे में आपको बता दिया गया कि कौन-कौन से कोर्स हैं जो यहाँ पे ऑफ़र किए जाते हैं। अब यहाँ पे दोस्तों डॉक्यूमेंट्स के बारे में बताया जाए कि डॉक्यूमेंट्स कौन-कौन से लगेंगे। यहाँ पे दोस्तों एस ओ एल में एडमिशन लेने के लिए आपकी टेंथ क्लास की मार्कशीट, ट्वेल्थ क्लास की मार्कशीट, एक बैंक अकाउंट की पासबुक, अगर आपका बैंक अकाउंट नहीं है तो पेरेंट्स का भी चल जाएगा। इसके अलावा दोस्तों मोस्ट इम्पोर्टेंट पॉइंट ये है दोस्तों कि अगर आपका जब आप रजिस्ट्रेशन करेंगे उस टाइम पे अगर आपके पास अपना फ़ोन नहीं रहता है तो वहाँ पे तो उस टाइम पे आप अपने मम्मी या पापा का, पेरेंट्स का जो ईमेल आईडी है, मोबाइल नंबर है, वो तो आप दे सकते हैं। लेकिन मैं यहाँ पे आपको ये सजेस्ट करूँगा कि जल्द से जल्द जब भी इसके एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट होंगे उससे पहले अपना फ़ोन जो है अपने पास रखिए, क्योंकि दोस्तों अगर आप अभी अपने पेरेंट्स का नंबर इसमें अब रजिस्टर करा देते हैं और बाद में अपना फ़ोन नंबर इसमें अपडेट करने को जाते हैं तो कहीं ना कहीं काफ़ी आपको प्रॉब्लम्स फेस करने को पड़ती है। भले ही ये जो अपडेट होता है अपना आपका मोबाइल नंबर ये ऑनलाइन मोड में ही होता है, घर बैठे आप इसे चेंज कर सकते हैं, लेकिन इसमें काफ़ी टाइम लगता है। तो बाकी अगर आप अरेंज कर सकते हैं तो अच्छी बात है, अरेंज नहीं कर पाते हैं तो कोई बात नहीं, बाद में आप जो इसे अपडेट कर सकते हैं। और दोस्तों टेंथ क्लास की मार्कशीट हो गई, ट्वेल्थ क्लास के मार्कशीट हो गई, मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी, आप सभी की फ़ोटो, सिग्नेचर और एक जो चीज़ है आप सभी को अपने आपके स्कूल की तरफ से एक प्रोविजनल सर्टिफिकेट मिलेगा, वो आपको अपलोड करना होगा। कुछ ऐसी बेसिक्स इन्फॉर्मेशन है जो कि आप सभी को, ये ऐसे बेसिक से डॉक्यूमेंट्स है जो कि आप सभी को अपलोड करने होंगे। अगर यहाँ पे आप इनकम में या जो आपका फ़ीस रजिस्ट्रेशन होता है इसमें अगर आप चाहते हैं तो कुछ अनदर डॉक्यूमेंट्स रहते हैं जिसमें आपका राशन कार्ड है, इसके अलावा इनकम सर्टिफिकेट है। अगर इनकम सर्टिफिकेट नहीं बनवाया तो जल्द से जल्द आप जो है बनवा सकते हैं। इससे पहले दोस्तों जो आपको डॉक्यूमेंट्स बताए गए वो जनरल डॉक्यूमेंट्स हैं जो हर एक स्टूडेंट को अपलोड करने होते हैं, लेकिन अगर आप कुछ स्पेशल फैसिलिटीज़ चाहते हैं तो उसके लिए कुछ अलग से यहाँ पे डॉक्यूमेंट अपलोड करने होते हैं। जब इसका प्रोस्पेक्टस आपके सामने आ जाएगा तो आपको हमारे चैनल के थ्रू इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। तो डॉक्यूमेंट्स हो गए, इसके अलावा यहाँ पे फॉर्म कब आएंगे आपको बता दिए गए। अब जो एडमिशन फ़ीस रहती है दोस्तों, इसमें आपके फ़ीस जो रहती है एक साल की एक साथ ली जाती है। यहाँ पे दोस्तों आप सभी के जो एप्लीकेशन फ़ीस कह लीजिए या जो एडमिशन फ़ीस होगी ये आठ हज़ार से नौ हज़ार के करीब रहेगी, नौ हज़ार से ज़्यादा नहीं जाने वाली है। अप्रोक्स ये आठ हज़ार पाँच सौ के करीब कुछ अमाउंट है, ये आपको इतना पे करना होगा। एक साल की फ़ीस रहती है, फिर सेकेंड ईयर की अलग से आपको देनी होती है और थर्ड ईयर की आपको अलग से जो है फ़ीस देनी होती है।
अब यहाँ पे दोस्तों आप सभी के मन में एक इम्पोर्टेंट डाउट ये होगा कि SOL में एडमिशन लेने के लिए कोई परसेंटेज रिक्वायरमेंट रहती है या नहीं रहती है, क्या आपको सीयूईटी देना होता है? तो सीयूईटी देने की ज़रूरत नहीं होती इसमें दोस्तों, इसमें आप सभी के डायरेक्ट एडमिशन होते हैं। और इसके अलावा परसेंटेज की बात की जाए तो जो मिनिमम परसेंटेज चाहिए दोस्तों, अगर आप किसी भी कोर्स में एडमिशन लेना चाहते हैं वो 50% ज़रूरी है। अगर यहाँ पे मैं ऐसा कहूँ कि अगर आपके किसी भी, अगर आपके ट्वेल्थ क्लास में 50% जो मार्क्स है तो आप किसी भी SOL के किसी भी कोर्स में एडमिशन ले सकते हैं। लेकिन कुछ ऐसे कोर्सेस हैं जिनमें केवल 33% की रिक्वायरमेंट रहती है। कुछ स्पेसिफिक कोर्स होते हैं, अगर आप, मैं ऐसा कहूँ कि अगर आपके ट्वेल्थ क्लास में 50% मार्क्स हैं तो आप किसी भी कोर्स में आंख बंद करके एडमिशन ले सकते हैं। तो ये थी कुछ बेसिक्स इन्फॉर्मेशन जो कि आपको SOL admission के बारे में पता होनी चाहिए। इसके अलावा जब इसके जून में फॉर्म रिलीज़ किए जाएंगे तो आपको स्टेप बाय स्टेप आपको जो है बताया जाएगा कि किस तरह से एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करना है। तो इस video में इतना ही दोस्तों।